श्री राघवेंद्राय नमः। ये कहानी है बगुले और केकड़े की। एक नदी था, उसमें मछ, बहुत सारी मछलियाँ रहती थीं। वहाँ पर एक बगुला भगत भी रहते थे। उन्होंने मछलियों से कहा कि देखो भाई, देखिए ये बैठ के कह रहे हैं, अब तो पानी सूख जाएगा, हम लोग मर जाएँगे, चलो तुम लोगों को हम दूसरी जगह शिफ्ट कर देते हैं। मछलियाँ बोली ठीक है चलो। लेकिन ये क्या, ये शिफ्ट करने के बहाने एक एक मछली को ले जा करके अपनी दावत उड़ाने लगे। मछलियों ने कहा कि भाई जो जाता है वो फिर आता नहीं है। बगुले ने कहा कि वो तो जगह बहुत दूर है, जब जा जाओगे तब तो देखोगे। कहा कि मछलियों ने कहा कि ठीक है हम भी चलेंगे। मछलियाँ जाने लगी। फिशेज क्रेन्स पर, बगुले पर विश्वास करके जाने लगे और ये बगुले मछलियों को खा करके मौज मस्ती करने लगे। मछलियाँ सीधी साधी स्वभाव की थीं। एक बार की बात है, केकड़े से मछलियों ने कहा कि ये बगुला हम लोगों को ले जा करके कहीं मार देता है, कहता है कि हम दूसरी जगह ले जाएँगे। केकड़े ने आकर के, क्रैब्स ने आकर के बगुले से पूछा, अच्छा तुम ये बताओ मछलियों को कहाँ ले जाते हो? बगुले ने कहा कि मैं हम तो मछलियों को बहुत अच्छी जगह ले जाते हैं जहाँ पर वो बैठती हैं और चैन करती हैं, तुम भी चलोगे? क्रेब्स ने कहा कि भाई वो तो ज़रूर देखने लायक चीज़ होगी जहाँ तुम मछलियों को ले जाते हो। केकड़े ने कहा कि हम तो तैयार हैं भाई, हम तो चलेंगे। लेकिन केकड़ा जानता था ये बगुला भगत कम शातिर नहीं है। नदी से बाहर निकल के आया, कहा कि चलो हमें ले चलो, हम चलने के लिए तैयार हैं। और बगुला भगत भी वहाँ पे आ गए। लेकिन केकड़ा जो है, क्रैब जो है, इनसे तेज निकला और इनकी गर्दन को पकड़ लिया। कहा कि तुमने सारी मछलियों को खाया है, उसका हम बदला लेंगे। और बगुले को गर्दन को पकड़ करके उसने बगुले को ज़मीन पर गिरा दिया और कहा, तुम झूठ कहते थे कि हम मछलियों को अच्छे तालाब में ले जाएँगे, इसकी सज़ा अब तुम लो। और इस तरह से केकड़े ने उनको मार।